Hello everyone, MPPSC mains answer writing series में आपका स्वागत है। पेपर वन पार्ट ए, भारत का इतिहास, UNIT 1 है भारत का राजनीतिक आर्थिक सामाजिक इतिहास, हड़प्पा से लेकर दसवीं शताब्दी तक। इसमें वर्तमान सिलेबस न्यू पैटर्न के हिसाब से जो लघुत्तरीय प्रश्न आएंगे सात मार्क्स के रहेंगे, जिनकी शब्द सीमा साठ शब्दों की रहेंगी। मेरे द्वारा इसमें आपको एक मॉडल आंसर प्रोवाइड किया जाएगा और थोड़ा सा बदलाव करते हुए सिनॉप्सिस उन प्रश्नों की कैसे बना सकते हैं ताकि आप अंतिम समय में पॉइंट को देखकर रिवाइज कर सकें। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी आपको जो है ना चीज़ें सही लगेंगी। अब जैसे पहले मैं आपको प्रश्न दिखा देता हूँ कौन-कौन से प्रश्न हम अभी सॉल्व करने जा रहे हैं। दो हज़ार पंद्रह से लेकर दो हज़ार अठारह तक जो इस यूनिट से प्रश्न पूछे गए हैं, हम इस पे आठ प्रश्नों को सॉल्व करेंगे और अंतिम में मैं आपको ऐसे सिनॉप्सिस भी दे दूंगा पहले मॉडल आंसर के बाद। ठीक है, जैसे ये आज के जो प्रश्न रहेंगे वह हैं कि जैन धर्म के प्रमुख सिद्धांत का वर्णन करिए, भारत में देवदासी प्रथा पर टिप्पणी करिए, ये दो हज़ार सोलह में आए हुए हैं। मेगस्थनीज द्वारा वर्णित पाटलिपुत्र की नगर प्रशासनिक व्यवस्था पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। उत्तर मेरूर अभिलेख में वर्णित चोल ग्राम शासन व्यवस्था पर प्रकाश डालना है। सिंधु घाटी सभ्यता के पतन के कारण लिखिए। उत्तर वैदिक काल की सामाजिक दशा पर प्रकाश डालिए। भारत में बौद्ध धर्म के उदय की सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि क्या थी और छठवीं शताब्दी पूर्व में उत्तर भारत की राजनीतिक व्यवस्था पर प्रकाश डालना रहेगा आपको। यह कुछ आठ प्रश्न हैं जिसे सॉल्व करेंगे। अंतिम में आपको सिनॉप्सिस दे दूंगा ही। पहले मॉडल आंसर से हम बात करते हैं। अच्छा तरीका ये होगा कि ये जो प्रश्न मेरे द्वारा आपको दिए गए हैं, वीडियो को पॉज करके आप एक आंसर लिखने की कोशिश करें थोड़ा सा और क्रॉस चेक कर सकते हैं। अंतिम में शॉर्ट नोट्स या सिनॉप्सिस कैसे बनानी है हर प्रश्न की बताया जाएगा। तो चलिए मॉडल आंसर देखते हैं। पहला प्रश्न है कि जैन धर्म के प्रमुख सिद्धांतों का वर्णन करिए, दो हज़ार पंद्रह का प्रश्न है। ध्यान रखिएगा, अगर आप इस प्रश्न को इस मॉडल आंसर एग्जैक्ट कॉपी करते हैं कि जैसे लिखा है उसी तरह मैं लिखूं, तो ये मान के चलिए लगभग जो है ना आपका एक पेज, मतलब सौ शब्द से ज़्यादा जब आप लिखेंगे तब जाके ये आंसर कंप्लीट होगा। इसीलिए अंतिम में मैंने आपको एक शॉर्ट में आंसर लिखना सिखाया है। तो चलिए देख लेते हैं यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें लिखी हुई हैं। इससे आप कम शब्द में ही लिखिएगा, ठीक है। मॉडल आंसर कहता है कि जैन परंपरा के अनुसार चौबीस तीर्थंकर हुए हैं। ऋषभ देव जो पहले तीर्थंकर थे जिन्हें जैन धर्म का संस्थापक माना जाता है, जैन धर्म के प्रमुख प्रवर्तक तथा चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी थे। ठीक, जैन धर्म के प्रमुख सिद्धांत कौन कौन से हैं? जैन धर्म के प्रमुख सिद्धांत में पहला रहेगा निवृत्ति मार्ग, अर्थात सांसारिक सुखों से दूर होने पर जोर दिया गया है। निर्वाण, राग द्वेष आसक्ति के बंधन से मुक्त होना ही निर्वाण है। त्रिरत्न त्रिरत्न इंडिविजुअली भी कई बार पूछ चुका है कि जैन धर्म के त्रिरत्न क्या हैं। तो तीन रत्न हैं, सम्यक दर्शन अर्थात सही विश्वास करना, ठीक है। यहाँ पे दर्शन का मतलब जो है देख जो कुछ दिखाई देता है उससे नहीं रहेगा, दर्शन का मतलब है विश्वास की आपकी फिलॉसफी क्या है। सम्यक ज्ञान, सत्य एवं असत्य का भेद समझना, ठीक। और सम्यक चरित्र, सही काम एवं सही आचरण रखना सम्यक चरित्र रहेगा। अगला सिद्धांत रहेगा जैन धर्म का, वह है पंच अनुव्रत, अर्थात सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह, ब्रह्मचर्य, इन्हें पंच महाव्रत कहा गया है। गृहस्थ जीवन व्यतीत करने वाले जैनियों के लिए इन व्रतों की कठोरता में पर्याप्त कमी की गई और उन्हें पंच अणुव्रत नाम दे दिया गया है। अन्य मान्यताएँ हैं जैसे कि वेदों को इन्होंने नहीं माना है, ठीक है, वेदों को नहीं माना है, परंतु आत्मा और आत्मा की अमरता पर विश्वास किया है, पुनर्जन्म और कर्मवाद पर इनका विश्वास है। अगला प्रश्न है, भारत में देवदासी प्रथा पर टिप्पणी लिखिए, 2016 का प्रश्न है। देवदासी व्यवस्था प्रचलित हिंदू धर्म में थी। यह मुख्य रूप से दक्षिण भारत के मंदिरों में विद्यमान थी। इंट्रो काफ़ी अच्छा हो गया, अब पॉइंट में लिख सकते हैं। इस प्रथा के अंतर्गत लड़कियों को मंदिर में दीप जलाने, पूजा करने हेतु देवताओं को समर्पित कर दिया जाता था। देखिए, उद्देश्य तो काफ़ी अच्छा था शुरुआत में, लेकिन आगे यह जो है कुरीतियों में बदल गई। क्या हुआ कि इस प्रथा के अनुसार एक बार देवदासी बनने के बाद ये बच्चियां ना तो किसी अन्य व्यक्ति से विवाह कर सकती थी और ना ही सामान्य जीवन व्यतीत कर सकती थी। आजीवन मंदिरों में कुंवारी रहती थी और मंदिरों में नृत्य करती थी। बाद के वर्षों में पुजारियों द्वारा इनका शोषण किया जाता था। मध्यकाल आते आते देवदासियों को सार्वजनिक संपत्ति बना दिया गया और जिसके बाद वेश्यावृत्ति को बढ़ावा मिला। ठीक है, तो ये लास्ट पॉइंट जो है ना वो कहीं ना कहीं कंक्लूजन भी आपका दे सकता है। दोस्तों, जो लोग चैनल में पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कोई चीज़ आपको समझ में नहीं आ रही हो या कोई आप सुझाव देना चाहते हैं तो आपका स्वागत है। अच्छी भाषा में ज़रूर कमेंट करिए। बारहवां प्रश्न है, मेगस्थनीज द्वारा वर्णित पाटलिपुत्र की नगर प्रशासनिक व्यवस्था पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। साठ शब्दों में ध्यान रखिएगा, बहुत ज़्यादा नहीं कर देना है क्योंकि ये आसान प्रश्न है। हमें लगता है चलो आसान प्रश्न आ गया तो एकदम पेला पेल दो तीन पेज भर देते हैं। दस नंबर में आ गया तो ज़रूर दो पेज भरिए, लेकिन यहाँ पे आधे पेज में ही काम चलाना है।
मौर्य काल की प्रशासनिक व्यवस्था के संबंध में जानकारी मेगस्थनीज की इंडिका से प्राप्त होती है। पाटलिपुत्र का उसका विस्तृत लेख मिलता है। पाटलिपुत्र को वह समांतर चतुर्भुज नगर कहता है। इस नगर के चारों ओर लकड़ी के प्राचीर है, मतलब लड़की लकड़ियों के घर बने हैं, जिसके भीतर तीर छोड़ने के स्थान बने होते हैं। मतलब अगर कोई आक्रमण कर रहा है, छोटा सा छेदा होगा, वहां से तीर मारो, आदमी बाहर सिलेंडर मर गया। वह कहता है कि इस इस राजप्रसाद की सुंदरता की तुलना, इस सुंदरता के सामने ईरानी राजप्रसाद शुक्का और इकबतना फीके पड़ते हैं। मतलब इसने उस समय का सबसे अच्छा राजप्रसाद, मतलब राजप्रसाद प्रसाद से मतलब नहीं है, जो राजभवन की सुंदरता या उसका जो दरबार था उससे कहा गया है। इंडिका में उल्लेखित है कि पाटलिपुत्र नगर का प्रशासन छह समितियों के माध्यम से किया जाता था तथा प्रत्येक समितियों में पाँच पाँच सदस्य होते। सबसे इंपॉर्टेंट लाइन यही रहेगी। अगर आपने इसका मेंशन कर दिया तो निश्चित तौर पे आपको चार नंबर तो मिल ही जाएंगे। ये समितियां थी शिल्पकला समिति, विदेश समिति, जनसंख्या समिति, उद्योग व्यापार समिति, वस्तु निरीक्षक समिति तथा कर निरीक्षक समिति। इसमें सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट यही है, दो पॉइंट पूरे नंबर दिलाने के लिए, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, उत्तर मेरूर अभिलेख में वर्णित चोल ग्राम शासन व्यवस्था पर प्रकाश डालिए। ये अपने प्री में भी हो सकता है एग्जाम में पूछ लिया जाए कि उत्तर मेरूर अभिलेख का संबंध किससे है, चोल ग्राम शासन व्यवस्था से संबंध रहेगा। चोल शासन की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता ग्रामीण स्तर पर स्थानीय स्वशासन की थी। इन ग्राम शासन व्यवस्थाओं के क्रियाकलापों की जानकारी परांतक द्वितीयक सुंदर बोल के उत्तर मेरु अभिलेख से प्राप्त हुए। एक ये भी ध्यान रखिएगा, जानकारी कहाँ है, परांतक द्वितीय या सुंदर बोल उत्तर मेरु अभिलेख से प्राप्त होती है, ठीक है। आगे है, स्थानीय स्वशासन की परंपरा पांड्य पल्लव काल में विकसित हुई और चोल काल में इसका पूर्ण विकास हो चुका था। स्थानीय स्वायत्तता से युक्त इकाई थी। तीन प्रकार के गांव हुआ करते थे। पहले थे सामान्य गांव। सामान्य गांव मतलब जैसे आज के गांव हो जाएंगे। ब्रह्मदेय गांव अर्थात जो ब्राह्मण को दान दिए गए थे। देवदान गांव मंदिरों को दान दिए जाने वाले गांव, ठीक है। सामान्य गांव जहां पर सभी जाति समुदाय के लोग निवास करते थे, ठीक है। उर, वहाँ पे उर नामक संस्था होती थी। एग्जाम में ये पूछा है उर नामक संस्था कहाँ पे रहती थी।
ब्रह्मदेय एवं देवदान गाँव में सभा और महासभा नामक संस्था होती थी। सभा या महासभा में कुल तीस सदस्य होते थे जिन्हें निर्वाचन द्वारा चुना जाता था। इस निर्वाचन की योग्यता क्या होनी चाहिए कि वह गाँव का निवासी हो, पैंतीस से सत्तर वर्ष की आयु हो, कम से कम एक दशमलव पाँच एकड़ भूमि का मालिक हो और वैदिक मंत्रों का ज्ञाता होना चाहिए। कार्य क्या रहते थे? कार्य रहेंगे भू भू राजस्व की वसूली करना, कृषि भूमि का विस्तार करना, पेयजल सिंचाई सुविधा का विकास करना, आवागमन सुविधा का विकास करना, स्थानीय विवादों का निपटारा करना। ठीक है, इस प्रकार हम कह सकते हैं कि चोलों की स्थानीय शासन प्रणाली अद्वितीय थी। चोलों जैसे साम्राज्यवादी शासकों द्वारा ग्रामीण स्तर पर न्यूनतम हस्तक्षेप कर स्थानीय स्वशासन प्रदान करना एक विलक्षण बात थी। इस प्रकार कहा जा सकता है कि चोल साम्राज्य तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन की अवधारणा के अनुरूप स्थानीय शासन किया जाता था। बहुत ही परफेक्ट आंसर इसका लिखा गया है। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता के पतन पर टिप्पणी लिखिए। 2017 का प्रश्न है, काफ़ी आसान है, इसमें आप कुछ न कुछ तो लिख ही सकते हैं, लेकिन परफेक्ट वे क्या होना चाहिए। हड़प्पा सभ्यता के पतन के बारे में विद्वानों की अलग अलग राय है। इन्हें दो श्रेणियों में बांटकर देखा जा सकता है। पहला आकस्मिक पतन का सिद्धांत और दूसरा क्रमिक परिवर्तन का सिद्धांत। आकस्मिक पतन के सिद्धांत में प्रमुख रूप से बाढ़ आगमन मार्शल और आर एस राव के द्वारा कहा गया। सूखा पड़ना जो है ये भी एक सिद्धांत हो सकता है। सारे लोग आकस्मिक घटनाओं जैसे सूखा पड़ने से खाद्यान्न संकट के कारण भी नष्ट हो गए होंगे। तीसरा हो सकता है अचानक वाला कि आर्य आक्रमण। मार्टिन व्हीलर का कहना है कि आर्य द्वारा सिंधु घाटी सभ्यता को नष्ट किया गया। विपक्ष समय अंतराल प्रश्न चिन्ह लगता है सिंधु घाटी सभ्यता 2350 से 1750 पूर्व तक की थी, जबकि वैदिक सभ्यता का प्रारंभ जो है पाँच सौ से पंद्रह सौ से छः सौ ईसा पूर्व तक थी। क्रमिक परिवर्तन मतलब धीरे धीरे यह सभ्यता खत्म हुई। रोमिला थापर के अनुसार कहा गया है कि क्रमिक परिवर्तन के कारण यह सभ्यता खत्म हुई। कह सकते हैं कि पारिस्थितिक पारिस्थितिक असंतुलन के कारण सिंधु घाटी सभ्यता के लोग धीरे धीरे अन्य क्षेत्रों की ओर प्रस्थान करने लगे धीरे धीरे गंगा के मैदानों में आगे बढ़े और बाद में अन्य जातियों तथा सांस्कृतिकरण हुआ और बाद में ग्रामीण सभ्यता के रूप में यह विकसित हो गए। उपरोक्त साक्ष्यों के आधार पर रोमिला थापर का क्रमिक पतन का सिद्धांत सर्वथा उचित प्रतीत होता है। ठीक, चलिए अगला प्रश्न है, उत्तर वैदिक काल की सामाजिक दशा पर प्रकाश डालना है। उत्तर वैदिक काल मतलब एक हज़ार बीसी से लेकर छह सौ बीसी के मध्य। अब आपको पता होना चाहिए वह समय था जब धीरे धीरे महाजनपदों का उदय होता है।
तो स्वरूप कैसा था उस समय पे? कबीलाई रक्त संबंध पर आधारित समतामूलक समाज परंतु विभाजन प्रारंभ हो चुका था, कर्म आधारित था, वर्ण व्यवस्था जन्म आधारित हो गई थी, पिता के अधिकारों में पिता, पिता के अधिकारों में वृद्धि, पिता की भूमिका महत्वपूर्ण थी। स्त्रियों की दशा की बात करें तो समाज में जो स्त्रियों की दशा थी उसमें गिरावट आई। उत्तर वैदिक काल में जो है महिलाएं अब अधिक संपन्न नहीं रह गई थी, इन्हें सभा की सदस्यता से वंचित कर दिया गया था। महिलाएं परिवार में सम्मानीय थी, मतलब सम्मान किया जाता था, ऐसा नहीं है, धार्मिक कार्यों में भाग लेती थी, परंतु उत्तर वैदिक काल के ग्रंथों में पुत्री के जन्म को अच्छा नहीं माना गया था। शिक्षा का अधिकार था, वर्तमान से अच्छी परंतु ऋग्वैदिक काल से कमजोर थी। ठीक है, शिक्षा वर्तमान से अच्छी थी लेकिन ऋग्वैदिक काल से कमजोर थी और शिक्षा का अधिकार सभी को दिया गया था। वर्ण व्यवस्था, वर्ण भेद धीरे धीरे जन्ममूलक बन गया था, जिसे समाज में ब्राह्मण क्षत्रिय विशेषाधिकारों को उपभोग करने लगे। मतलब जैसे पहले वर्ण व्यवस्था थी, कर्म आधारित थी, अब ये जन्म आधारित हो गई थी। दास प्रथा, दास प्रथा सुदृढ़ थी, मतलब मौजूद थे, लेकिन आप इस दास प्रथा को जैसे हॉलीवुड की मूवी में ग्रीस वगैरह की दिखाई जाती है उस तरह कठोर नहीं हुआ करती थी। रहन सहन खान पान की बात करें, संपत्ति की अवधारणा थी और उपभोगवाद की ओर समाज जो है प्रवृत्ति हो गया था। अगला प्रश्न है, भारत में बौद्ध धर्म के उदय की सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि पर प्रकाश डालिए। भारत में बौद्ध धर्म के उदय छठी ईसा पूर्व हुआ। उस समय समाज में असंतोष से ग्रसित था तथा अर्थव्यवस्था में आर्थिक गतिविधियां कमजोर हो रही थी। अब इसके जो है सामाजिक पृष्ठभूमि हम ये कह सकते हैं कि ब्राह्मणवादी व्यवस्था के प्रति असंतोष, जी सामाजिक पृष्ठभूमि ब्राह्मणवादी व्यवस्था के प्रति असंतोष था। छठी ईसा पूर्व जटिल समाज व्यवस्था में हर वर्ग में असंतोष था। क्षत्रिय वर्ग में समस्या थी। राजनीतिक दृष्टि से तो यह मजबूत थे, लेकिन कहीं ना कहीं इनको द्वितीय स्थान प्राप्त था। ब्राह्मण सर्वोच्च थे, क्षत्रिय सेकंड आ रहे थे, तो उनमें भी असंतोष था। वैश्य वर्ण में की समस्या थी कि आर्थिक स्थिति तो अच्छी थी, परंतु धन का एक बड़ा हिस्सा ब्राह्मणों को दान करना पड़ता था। व्यापार में सूदखोरी आदि की मनाही की गई थी, मतलब आप जो है ना ब्याज वगैरह नहीं दे सकते हैं, तो उसमें भी असंतुष्टि थी। शूद्र वर्ण कहें तो सामाजिक व्यवस्था से बाहर थे और असमानता का इनके साथ व्यवहार दिखाया जाता था। आर्थिक पृष्ठभूमि में अगर बात करें तो जानवरों की बल के कारण कृषि उत्पादन कम हो रहा था। वहाँ पे देखिए ब्राह्मणवाद काफ़ी हावी था, बलि देना जो है वह कंपलसरी टाइप को हो गया था। तो जानवर जो उस समय पे मवेशी कहें तो गा गाय की तो बलि नहीं दी जाती थी, बैल जिससे जोतने का कार्य किया जाता था और उसे अगर बलि दे दी गई है तो कृषि पर भी इसका जो है नकारात्मक प्रभाव पड़ रहा था, क्योंकि उस समय ट्रैक्टर वगैरह तो थे नहीं, हल से बैलों के माध्यम से कृषि की जाती थी और उसकी अगर आप बलि दे रहे हैं तो कहीं ना कहीं कृषि पर जो है नकारात्मक प्रभाव पड़ रहा था, उत्पादकता कम हो रही थी। नगरों के लोगों को सुख सुविधा से रोका जा रहा था। ब्राह्मणवादी व्यवस्था आर्थिक गतिविधियों के अनुसार नहीं थी। छठवीं शताब्दी में उत्तर भारत की राजनीतिक दशा पर प्रकाश डालिए। छठी ईसा पूर्व काल उत्तर भारत में राजनीतिक परिवर्तन का काल कहा जा सकता है, जहां एक साथ कई राजनीतिक परिवर्तन देखे जा सकते थे। राज्य का स्वरूप जो था वह अंगुत्तर निकाय के सोलह महाजनपदों का उल्लेख है। इसमें ये दो प्रकार के राज्य हुआ करते थे। पहला था राजतंत्र, दूसरा था गणतंत्र। राजतंत्र इसमें राजा जो अध्यक्ष होता था, गणतंत्र ऐसे राज्यों का शासन जहां राजा द्वारा ना होकर गण या संघ के द्वारा होता था। इस प्रकार के वजी और मल्ल दो हुआ करते थे। महाजनपदों का उदय, जिसे हम द्वितीय नगरीकरण कह सकते हैं, कई जनपद मिलकर महाजनपद बने। बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय के अनुसार तथा जैन ग्रंथ भगवती सूत्र में उल्लेख मिलता है, जिसमें प्रमुख रूप से अंग, आवंती, काशी, कोसल, चेदी और मगध जो है प्रमुख महाजनपद हुआ करते थे। आगे मगध का उत्कर्ष हुआ और मगध सबसे बड़ा साम्राज्य बन के आया। छठी शताब्दी पूर्व राजनीतिक क्षेत्र में अगर कहें तो तीसरा महत्वपूर्ण परिवर्तन मगध का उत्कर्ष था। प्रारंभ में मगध सोलह महाजनपदों से एक महाजनपद था, परंतु धीरे धीरे अपने साम्राज्य विस्तार करते हुए मगध उत्तर भारत का सबसे महत्वपूर्ण राज्य बन गया था। तो ये हमने आठ प्रश्नों को कंप्लीट किया। अब थोड़ा सा मैं आपको सिनॉप्सिस कहें या फिर शॉर्ट नोट्स कैसे बनानी चाहिए इसके बारे में बता देता हूँ। जैसे कि बात करें जैन धर्म के प्रमुख सिद्धांत। अब ये प्रमुख सिद्धांत हो चुके हैं जिसमें है निवृत्ति मार्ग, निर्वाण, त्रिरत्न, पंच अनुव्रत और अन्य मान्यताएं। नोट्स मेकिंग इसी तरह करिए। त्रिरत्न जो है क्या हो जाएंगे? सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चरित्र, पंच अनुव्रत, अस्तेय, सत्य, अहिंसा, अपरिग्रह, ब्रह्मचर्य। और बाकी जो है अन्य मान्यताओं में कि वेद को उन्होंने अस्वीकार किया, आत्मा की अमरता पर बल दिया, पुनर्जन्म कर्मवाद में विश्वास। तो अगर ये प्रश्न आपके दस नंबर में भी आया और ये पॉइंट अगर आपको याद है तो बड़े आराम से आप इसको दो पेज में लिख सकते हैं। देवदासी प्रथा, यह जो है सात नंबर में ही पूछा जा सकता है। पहला पॉइंट लिख सकते हैं कि यह प्राचीन हिंदू प्रथा थी, दक्षिण भारत के मंदिरों में प्रचलित थी। इसमें लड़कियों को दीप जलाने और पूजा करने हेतु तो मंदिर को समर्पित किया जाता था। परंतु आगे चलकर यह होता था कि जिसे देवदासी बनाया गया है वह विवाह नहीं कर सकती थी, आजीवन कुमारी रहना पड़ता था। भरण पोषण के लिए मंदिर में नृत्य का कार्य करना पड़ता था और आगे चलकर ये देखा गया कि पुजारियों के द्वारा इनका शोषण कहा गया। अतः उपरोक्त आधार पर हम कह सकते हैं कि यह एक कुप्रथा थी जिसने वेश्यावृत्ति को भी बढ़ावा दिया।
सिंधु घाटी सभ्यता के पतन के क्या कारण थे? दो कारण मैंने बताए थे, आकस्मिक कारण और क्रमिक कारण। आकस्मिक में बाढ़ का आगमन, सूखा पड़ना और आर्य आक्रमण। क्रमिक पतन का सिद्धांत रोमिला थापर ने दिया है। ये नाम से आपको समझ में आ गया होगा, इसमें ज़्यादा डिस्कस नहीं करते हैं। उत्तर भारत की सामाजिक दशा पर प्रकाश डालिए। देखिए, सामाजिक दशा का मतलब क्या है, समाज किस प्रकार था। तो कोई भी काल, उत्तर भारत हो, उत्तर वैदिक काल हो, ऋग्वैदिक काल हो, मुगल काल हो, मौर्य काल हो, गुप्त काल हो, राजपूत के समय छठा, छठवीं, सातवीं, आठवीं शताब्दी के बीच का समय हो, तो आपको किन पॉइंट पे रखना है। सामाजिक दशा को आपको पहले उसका स्वरूप बताना है, उसके बाद वहाँ पे समाज में कौन होती हैं, पचास परसेंट तो स्त्रियाँ हैं, स्त्रियों की दशा जरूर बताइए। वर्ण व्यवस्था किस प्रकार की थी, दास थे या नहीं थे, रहन सहन खान पान कैसा था, शिक्षा का अधिकार किसे दिया गया था, इन पॉइंट के आधार पर आप उस काल की सामाजिक दशा का वर्णन कर सकते हैं। यहाँ पे व्यवसाय भी लिखा जा सकता है, व्यवसाय के बारे में कि व्यवसाय के प्रमुख साधन क्या थे या किसका व्यवसाय किया जाता था। बौद्ध धर्म के उदय की सामाजिक पृष्ठभूमि कैसी थी, सामाजिक और आर्थिक दोनों का। आर्थिक पृष्ठभूमि में आप बता सकते हैं कि उस समय क्या था, ब्राह्मणवाद के कारण जो है बलि प्रमुखता से दी जाती थी, जिसके कारण कृषि पर नकारात्मक प्रभाव पड़ा। सामाजिक प्रणाली में क्षत्रिय वर्ग की समस्या थी कि या सेकंड लेवल में रखा गया था उनको। वैश्य में ये था कि ब्याज वगैरह से नहीं दे सकते थे और ब्राह्मणों को दान देना पड़ता था। शूद्र ये था कि समतामूलक समाज में ये समाज से बाहर ही रहे जाते थे, छुआछूत की प्रथा वगैरह थी। तो ये शूद्रों की एक अपनी अलग समस्या होती। इस इतने आपको पॉइंट अगर याद रहे तो मुझे लगता है कि हिस्ट्री में दिक्कत नहीं जाती है। हिस्ट्री में दिक्कत जाती है दो नंबर और तीन नंबर वाले प्रश्नों को कि यार वो ऐसा युगांडा से क्वेश्चन पूछ लेता है ना कि समझ में नहीं आते आया कहाँ से है। हिस्ट्री में आपको कोई ऐसा व्यक्ति नहीं मिलेगा जिससे लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय प्रश्न ना बने हों अगर उसने पढ़ाई की है। क्वेश्चन नहीं बनते हैं दो नंबर वाले जो पहले तीन के आते थे। आगे है छठवीं शताब्दी में उत्तर भारत की राजनीतिक दशा कैसी थी। अब वही चीज़ है, राजनीतिक मतलब कि राज्य का स्वरूप कैसा था, राजतंत्र था या गणतंत्र था, ठीक है। राज व्यवस्था अगर राजतंत्र था तो ये था कि पितृसत्तात्मक सत्ता थी यहाँ पे। महाजनपदों का उदय हुआ, द्वितीय नगरीकरण के क्या कारण थे, मगध का उत्कर्ष कैसे हुआ, इन्हीं सब चीज़ों को आप जो है ना पॉइंट में बड़े आराम से आधे पेज में लिख सकते हैं। तो चलिए, मेरे द्वारा काफ़ी कोशिश की गई कि मैं एक अच्छा कंटेंट आपको प्रोवाइड करूँ, लेकिन ध्यान रखिएगा मेरे से भी ज़्यादा अच्छा आप आंसर लिख सकते हैं। ये जो मॉडल आंसर प्रोवाइड किया गया इससे भी ज़्यादा आंसर अच्छा लिख सकते हैं। बस एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि आप जो भी आंसर लिख रहे हैं उसको एटलीस्ट शब्द सीमा पर ध्यान देते हुए लिखें। बहुत ज़्यादा लिखकर कोई फ़ायदा नहीं होगा, अंतिम में आपके कुछ क्वेश्चन छूट जाएंगे। इससे ये लिखिए, जब क्लियरली आयोग ने निर्देश आप पढ़ेंगे तो लिखा हुआ है कि 7 नंबर के प्रश्नों को आपको 60 शब्दों में लिखना है, तो मैक्सिमम कोशिश करिए कि 6 से 7 लाइन में आपका आंसर कंप्लीट हो जाए। इससे आपको भी फ़ायदा मिलेगा पूरा पेपर कंप्लीट होगा। और पूरा पेपर जिसका कंप्लीट होता है उसके मैक्सिमम चांस रहते हैं इंटरव्यू में पहुँचने के। मेरे कुछ क्वेश्चन लास्ट ईयर छूटे हुए थे, जिसके कारण जो है ना फाइनल इंटरव्यू में नहीं पहुँच पाया। जो व्यक्ति नहीं पहुँच पाता उससे एक बार ज़रूर करिएगा। ऐसे लोग जिनका मेंस में हो, हो जाता है लेकिन इंटरव्यू तक नहीं पहुँच पाते, उनका एक बड़ा कारण ये रहता है मैक्सिमम कि पूरा पेपर कंप्लीट नहीं होता। जिसका पूरा पेपर कंप्लीट होगा ना, ये मान के चलिए इंटरव्यू में डेफिनेटली पहुंचेगा। मतलब 90% लोग तो पहुंचेंगे ही अगर उनका पेपर कंप्लीट है। चलिए, आपको ये कंटेंट कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। अगले वीडियो में कुछ अन्य प्रश्नों को करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, bye.